जय हिंद दोस्तों, Delhi Police Constable भर्ती 2020। इस भर्ती में हम चर्चा करेंगे Normalization का क्या पूरा जो है प्रोसेस रहने वाला है और इसमें Normalization का क्या योगदान रहने वाला है। देखो, Normalization एक ऐसा प्रोसेस है जिससे किसी की भी ज़िंदगी बदल सकती है। जी हाँ, ये हकीकत है। और अभी तक की एग्ज़ाम में अगर हम बात करें रेलवे की, किसी भी एसएससी एग्ज़ाम की, तो इसमें बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको Normalization का इतना फ़ायदा मिला कि वो जो है कट ऑफ से बाहर जो रहने वाले थे वो अंदर आ जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को, क्योंकि आप लोगों को पता है कि दिल्ली पुलिस एग्ज़ाम जो है पर डे तीन शिफ्ट में जो है हो रहा है। ठीक है, अब पर डे तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम अगर होता है तो Delhi Police Constable के लिए एसएससी ने एक नोटिस जारी किया था कि अगर एग्ज़ाम एक दिन में शिफ्ट वाइज होता है तो उसमें Normalization प्रक्रिया लगेगी, मतलब उस एग्ज़ाम में Normalization होगा, क्योंकि तीनों को शिफ्ट का लेवल समान नहीं होता है। किसी शिफ्ट में पेपर हार्ड आते हैं, किसी शिफ्ट में पेपर नॉर्मल आते हैं, ठीक है, किसी में आपका जो है इजी आ जाता है, इस टाइप से होता है। तो यहाँ पर जो है ये Normalization प्रक्रिया काम करती है। अब यहाँ पर आप लोगों को समझना होगा, देखो Delhi Police Constable और बाकी एग्ज़ाम में Normalization में थोड़ा बहुत अंतर होगा, क्योंकि देखो मैं एक चीज़ आप लोगों को बता दूँ, अगर आपका एग्ज़ाम जो है नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग है और नेगेटिव मार्किंग आप लोगों की नहीं है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग है और नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो ये दो चीज़ें Normalization में बहुत ही अलग हो जाती है। आप लोगों को एक चीज़ मैं बता देता हूँ, जब 2019 में एसएससी जीडी का एग्ज़ाम हुआ था तो अगर किसी बंदे ने पूरे 100 में 100 करके अगर आया था तो उसका Normalization में लगभग 10 नंबर से लेकर 12 नंबर तक बढ़ाया गया था। जी हाँ, ये रियलिटी है, हकीकत है, ठीक है। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होने वाला है, क्योंकि अगर माइनस मार्किंग रहती है तो Normalization बिल्कुल विपरीत होता है। ठीक है, इस चीज़ को हम समझेंगे। अगर आपने अधिक जो है क्वेश्चन करके आ गए हो, किसी ने कम क्वेश्चन करके आ गया है, तो यहाँ पर इन चीज़ों पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है, इस चीज़ को भी हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस प्रोसेस को। तो देखो, ये सबसे पहले तो दो तरीके से काम करता है, ठीक है। पहला हम बात करेंगे शिफ्ट वाइज, ठीक है। अगर एक दिन में एग्ज़ाम होते हैं आप लोगों के फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट में, तीन शिफ्टों में एग्ज़ाम होते हैं। अगर यहाँ पर आप लोगों की तीन शिफ्ट में एग्ज़ाम हुई है तो यहाँ पर ऐसा तो नहीं होगा कि हर शिफ्ट का लेवल समान होगा, बिल्कुल नहीं। किसी में आपका जो है टफ पेपर आया होगा, किसी में आपका मीडियम आया होगा, किसी में ईजी आया होगा। अब यहाँ पर अगर हम बात करें, इसके भी जो है पेपर में आ रहे हैं साठ नंबर, इसके भी साठ नंबर, इसके भी साठ नंबर। तो देखो ये इम्पोर्टेंट है Normalization जो कि यहाँ पर काम करता है। अब यहाँ पर अगर हमने माने ये आप लोगों का इजी था, ये थोड़ा टफ था और ये ज़्यादा ही टफ था, ठीक है। तो यहाँ पर ये तीनों को मैंने डिवाइड अगर करता हूँ तो यहाँ तीनों के साठ साठ नंबर आ रहे हैं। लेकिन अगर हम बात करें Normalization में, ठीक है, तो Normalization में यहाँ पर इसके तो साठ ही नंबर रहेंगे लेकिन इसके प्लस होंगे और इसके डबल प्लस होंगे। समझ रहे हो बात को? अगर इसके दो नंबर बढ़ते हैं तो इसके चार नंबर बढ़ेंगे। कारण है कि इस शिफ्ट में पेपर हार्ड पूछा गया, इस शिफ्ट में उससे थोड़ा कम हार्ड पूछा गया और इसमें सरल पूछा गया। ये सबसे पहला मेथड काम करता है Normalization का जो सूत्र है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अब यहाँ पर दूसरी चीज़ को हम यहाँ पर आ, करते हैं एनालिसिस, ठीक है। अब आपके मन में एक डाउट होगा कि जो है अगर किसी ने अधिक क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, किसी ने नब्बे कर लिए, उसके अनुपात में अगर बात करें तो किसी ने सत्तर किए, तो यहाँ पर अटेम्प्ट पे भी प्रभाव पड़ता है या Normalization का। तो यहाँ पर देखो, अगर आपने नब्बे जितने अधिक क्वेश्चन आप जो है नेगेटिव मार्किंग में करते हैं उतना आप लोगों को नुकसान होता है। इस चीज़ का आपको याद रखना है। अगर किसी एग्ज़ाम में नेगेटिव मार्किंग नहीं है और आपने उसमें पूरे में पूरे करके आ रहे हो तो आपको Normalization का बेनिफिट हंड्रेड परसेंट मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर उसमें माइनस मार्किंग है और ज़्यादा आपने अटेम्प्ट की है, क्योंकि देखो ज़्यादा अटेम्प्ट करोगे तो सीधा सा आशा ये है कि ज़्यादा गलत होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोगों को मैं बोलना चाह रहा हूँ। अब यहाँ पर देखते हैं Delhi Police Constable आपको पता है नेगेटिव मार्किंग भी है, तो कम वाले पर क्या प्रभाव है और ज़्यादा वाले का क्या प्रभाव है, इन चीज़ों को हम डिस्कस करते हैं। देखो इसको मैं बहुत अच्छे तरीके से आसान भाषा में समझाता हूँ। अगर आपने किसी जैसे दिल्ली पुलिस एग्जाम की हम बात करते हैं, ठीक है, दिल्ली पुलिस एग्जाम में आपने जो है किसी बंदे ने अस्सी अटेम्प्ट किया, ठीक है, अस्सी जो है आपने अटेम्प्ट किया, ठीक है, अटेम्प्ट किया। अब यहाँ पर अगर हम बात करें अटेम्प्ट करके इसने बहत्तर जो है सही कर दिया, ठीक है, बहत्तर अगर इसने सही कर दिया और आठ गलत कर दिया, ठीक है, आठ इसने क्वेश्चन को गलत कर दिया, इस चीज़ को आपको समझना होगा। अब आठ गलत किया तो यहाँ के जो दो नंबर है वो माइनस हो जाएंगे, ठीक है, दो नंबर जो है वो यहाँ पर जो है माइनस हो जाएंगे। तो ये जो है यहाँ पर अगर माइनस होता है तो इनके नंबर आएंगे कि टोटल कितने, सत्तर नंबर, ठीक है, सत्तर नंबर यहाँ पर आएंगे, क्योंकि जो है उन्होंने जीरो पॉइंट टू फाइव की मार्क जो है माइनस मार्किंग है, मतलब एक बटे चार की। तो यहाँ पर चार क्वेश्चन आपने गलत किया तो एक क्वेश्चन आप लोगों का गलत हो जाएगा। तो आठ अगर आपने गलत किया तो यहाँ पर आप लोगों का कितना क्वेश्चन गलत होगा, दो क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को आपने देख लिया। अब आगे बढ़ते हैं। अब इन चीज़ों को आप लोगों ने देखा कि अगर कोई बंदा अस्सी अटेम्प्ट करके बहत्तर सही करता है और आठ गलत करता है तो उसके नंबर है सत्तर। अब Normalization को भी यहाँ पर चर्चा करेंगे, लेकिन अगर कोई बंदा सत्तर अटेम्प्ट करता है, ठीक है, सत्तर अटेम्प्ट कर रहा है, उसके पूरे के पूरे सत्तर सही है, ठीक है, सत्तर अगर सही है तो यहाँ पर Normalization इसको बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा इसकी अपेक्षा। यहाँ पर समझना, इसकी अपेक्षा इसको बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा। अगर वहीं यहाँ पर अगर हम बात करें किसी बंदे ने अस्सी अटेम्प्ट करके सिर्फ जो है साठ सही किया है और बाकी गलत किया है, तो इसकी अपेक्षा इसको Normalization का फ़ायदा ज़्यादा मिलेगा। अब चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अगर आप जितने अधिक गलत करते हैं उसमें Normalization का आपको उतना ही कम बेनिफिट मिलता है। देखो शिफ्ट अगर हार्ड है तो बेनिफिट ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि फर्स्ट प्रेफरेंस में वो मायने रखता है और सेकंड में ये जो है फॉर्मूला काम करता है, ठीक है। तो अब आप देख लीजिए आपने कितने अटेम्प्ट किया है, कमेंट करके ज़रूर बताना आपने कितने अटेम्प्ट किया और कितने आपके सही आने के चांसेस है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से काम करता है Normalization. खास करके मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया Delhi Police Constable में किस प्रकार से आप लोगों को Normalization का बेनिफिट मिलेगा। इसमें बहुत से स्टूडेंट के दस से पंद्रह से बीस नंबर तक भी बढ़ जाते हैं। तो देखते हैं आपके कितने बढ़ते हैं, आंसर की आने के बाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।